हेलो बच्चों, 10 मिनट का कॉन्सेप्ट दोबारा से सीखते हैं। मैथ्स की अगर हम खास करके बात करते हैं तो बहुत सारे जो ऐसे छोटे-छोटे क्वेश्चन होते हैं, छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट होते हैं जो ज़्यादातर पेपर में क्या होते हैं, रिपीट होते हैं, उसी की सीरीज हम लेकर चले हैं आप लोगों के लिए, ठीक है। जहां पर हम कोशिश करेंगे कम से कम टाइम पे मेन मेन जो आपके पास बेसिक और कॉन्सेप्ट है वो सिखाए जा सके। जैसा अगर हम बात करते हैं आज के कॉन्सेप्ट की, तो आप लोगों ने देखा होगा कभी कभार क्वेश्चन आता है कि भाई एक दुकानदार इतने रुपए के इतनी चीज़ खरीदता है और इतने रुपए के इतने बेच देता है, बताओ उसके प्रॉफिट या फिर लॉस क्या होगा, है ना। देखा होगा आपने क्वेश्चन, बहुत बार दिमाग भी खराब कर देता है, पता ही नहीं चलता भाई इतने में इतने खरीद रहा है, इतने में इतने बेच रहा है, profit and loss कैसा होगा या फिर परसेंटेज में कितना होगा। तो चलिए आज उसी कॉन्सेप्ट को यहाँ पर बिल्कुल बेसिक से तरीके से समझते हैं एक छोटी सी ट्रिक के थ्रू। ध्यान रखना, दुकानदार खरीद रहा है तो सीपी, ऑब्वियस सी बात है। दुकानदार अगर बेच रहा है तो क्या होगा, एसपी होगा, ये भी चीजें हमें पता है। तो यहां पर दो ही चीज तो होती है, खरीद रहा है और बेच रहा है। कैसा बनता है क्वेश्चन, इस तरीके से आप लोग देख लीजिए, इतने रुपए में इतने खरीदता है, इतने रुपए में इतने बेच देता है। तो अब हम समझेंगे, यहां पर दो चीज देखने को मिलती है, एक है प्राइस और दूसरा है आइटम। इतने रुपए में ये उसका प्राइस, कितनी वस्तुएं वो होंगी हमारी आइटम। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, हमें लिखना है प्राइस, जो भी उसका प्राइस है, अगर खरीद रहा है तो वो हम क्या करेंगे, पूरे के पूरे सीपी के कॉलम के नीचे लिखेंगे। जब वो बेचेगा तब हम किसके नीचे लिखेंगे, एसपी के नीचे लिखेंगे, ठीक है। प्राइस और दूसरी चीज हम क्या लिखेंगे, आइटम। इतने रुपए में, माना 5 रुपए में कितने खरीदे उसने, 2 खरीदे। अगली बार वो क्या कहता है कि माना 10 रुपए में कितने बेच देता है, एक बेच देता है। 5 रुपए के कितने खरीदे उसने, 2 खरीदे, 10 रुपए के एक उसने बेच दिया। तो हमने भाई खरीदा था तो सीपी के नीचे लिखा, बेचा था तो किसके नीचे लिख दिया, एसपी के नीचे लिख दिया। अब भाई हम profit and loss तभी बता सकते हैं जब प्रॉपर मेरे पास एक सीपी आ जाए या फिर क्या आ जाए, एसपी आ जाए। दोनों का कॉम्बिनेशन करेंगे तभी तो हमें पता चलेगा कि उनका जब कंपैरिजन किया जाता है तो प्रॉफिट या लॉस परसेंट क्या होगा। तो अगर आपको इस टाइप के क्वेश्चनों में सीपी एसपी निकालना है तो भाई क्रॉस में मल्टीप्लाई हम कर देते हैं। 5 गुणा एक यानी सीपी हमने मान लिया लगभग कितना, 5 रुपए। एसपी के लिए हम क्या करेंगे, इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, 10 गुणा 2, एसपी कितना हो गया आपके पास 20। अब चीजें आपको पता चल गई ना, यही तो बेसिक है कि भाई सीपी और एसपी अगर आपको पता चल जाए तो प्रॉफिट परसेंट या फिर लॉस परसेंट आप आराम से पता कर सकते हो। क्योंकि यहां पर 5 रुपए में खरीद रहा है, 20 रुपए में बेच रहा है। प्रॉफिट परसेंट के लिए आपको प्रॉफिट पता होना चाहिए। 5 रुपए का सामान 20 में बेचेगा तो प्रॉफिट कितने का कमाएगा, 15 का कमाएगा। डिवाइडेड बाय प्रॉफिट परसेंट हो चाहे लॉस परसेंट हो, हमेशा किस पे कैलकुलेट होता है, सीपी पे। तो 15 बटे कितना हो जाएगा, 5 इंटू हंड्रेड, काटो इसको, 5 तिया 15। तो इसका मतलब भाई इतनी सी वस्तु पर उसने 300% क्या कमा लिया, प्रॉफिट कमा लिया। तो ये था इस टाइप के क्वेश्चनों का बेसिक कि हमें प्रॉपर एक सीपी चाहिए और एक एसपी चाहिए।
दोनों का कंपैरिजन करेंगे, प्रॉफिट लॉस पता चल जाएगा, उसको हम परसेंटेज में कन्वर्ट कर देंगे। ठीक है, चलिए अब अगर हम चीजें समझ गए तो अप्लाई करके देखते हैं कि भाई जो चीजें हमने समझी है, सीखी है, क्या वो सही तरीके से लागू हो भी रही है कि नहीं हो रही है। एक विक्रेता दस रुपए में छह की दर से केले खरीदता है, यानी दस रुपए में छह खरीदे और छह रुपए में चार की दर से क्या कर देता है, बेच देता है। प्रॉफिट या लॉस पता करना है क्या होगा। तो भाई खरीद रहा है सीपी, बेच रहा है एसपी। क्या करते हैं, सबसे पहले हम लिखते हैं प्राइस और उसके बाद जो भी वो आइटम है, जितने भी वो आइटम है। खरीद रहा है तो सीपी के कॉलम के नीचे आएगा, कितने रुपए में, दस रुपए में, तो सीपी के नीचे क्या आएगा, दस। कितनी वस्तुएं, छह। ठीक है, अब अगला काम उसने करा बेचने का, छह रुपए में कितने की दर से, चार की दर से, तो कितने रुपए में छह, वस्तु कितनी है, चार। अब हमें पता है ना, तो अब सीपी इसका आराम से निकालो, क्रॉस मल्टीप्लाई करके, दस गुणा चार यानी कितना हो जाएगा, चालीस। एसपी की अगर हम बात करते हैं तो इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, छह गुणा छह यानी कितना, छत्तीस। तो पता चला हमें यहाँ पे कि भाई चालीस रुपए का जो सामान था वो हमने कितने रुपए में बेचा है, छत्तीस रुपए में। प्रॉफिट होगा लॉस होगा, ऑब्वियस सी बात है भाई, ज्यादा का सामान कम का बेचेंगे तो लॉस ही होगा हमें। चालीस का सामान छत्तीस में हमने बेचा तो भाई लॉस कितने का हुआ, चार का हुआ। लेकिन किस पर भाई, प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो, हमेशा किस पे कैलकुलेट होता है, सीपी पर। चालीस बटे कितना, सॉरी चार बटे चालीस हो जाएगा इंटू हंड्रेड, जीरो से जीरो, चार से चार। तो भाई अगर इस तरीके से कोई दुकानदार बेच रहा है तो उसको अपनी दुकान बंद कर देनी चाहिए, क्योंकि वो तो लॉस कमा रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से क्वेश्चन हम ये वाले सॉल्व करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, एक और चीज, एक और देखते हैं भाई क्या कह रहा है क्वेश्चन में। चालीस रुपए में आठ की दर से खरीदे, चालीस रुपए में छह की दर से क्या कर दिया उसने, बेच दिए। ठीक है, सीपी और एसपी। सबसे पहले प्राइस जो भी है, फिर आपके पास जितने भी वो आइटम है, कितने रुपए में, चालीस रुपए में, कितनी वस्तुएं, आठ। अगली बार चालीस रुपए में कितनी वस्तुएं बेच रहा है, छह। क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, सीपी हमारे पास क्या आएगा, चालीस गुणा छह यानी कितना, दो सौ चालीस। एसपी हमारे पास कितना आएगा, करो कैलकुलेट, चालीस गुणा आठ यानी कितना आ जाएगा, आठ सौ बत्तीस, तीन सौ बीस। अब देखो एक चीज और, इसको आप थोड़े से और अलग तरीके से भी कर सकते हो। डायरेक्ट सीपी और क्या कर लो, एसपी का रेशो ले लो। कैसे, ये हो जाएगा चालीस गुणा छह और एसपी कितना हो जाएगा, चालीस गुणा आठ। जो जो कॉमन है वो काट दो ताकि जो आपके पास वैल्यू है थोड़ी सी और कम आ सके। इससे प्रॉफिट के या फिर लॉस के परसेंटेज में कोई फर्क नहीं पड़ता। आप दो सौ चालीस तीन सौ बीस से कैलकुलेट करोगे तभी भी आंसर वही आएगा, इसको छोटा छोटा रेशो में लिख दोगे तभी भी आंसर वही आएगा। काटेंगे इसको, दो तिया छः, दो चौक आठ। तो अब मुझे इनका रेशो मिला, सीपी का रेशो मिला तीन, एसपी का रेशो कितना मिला चार, यानी तीन रुपए का सामान मैं कितने का बेच रहा हूं, चार रुपए का। तो प्रॉफिट कितने का कमाऊंगा मैं, एक रुपए का। प्रॉफिट हमेशा किस पर होता है, सीपी पर, और एक बटे तीन को परसेंटेज में कन्वर्ट करते हैं तो थर्टी थ्री पॉइंट कितना आ जाएगा, थ्री थ्री परसेंट आ जाएगा। क्लियर है ना? तो भाई मल्टीप्लाई करके करना है तो मल्टीप्लाई करके कर दो। इसी को अगर आप रेशो में करना चाहते हो तो आप रेशो में भी कर सकते हो। चार धाम चालीस, चार नीम छत्तीस, दस रुपए का सामान नौ रुपए में, तो एक का लॉस कितने पर, दस पर, और एक बटे दस कितना होता है, दस परसेंट होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, पच्चीस रुपए में एक दर्जन पेंसिल खरीदता है। अब की बार बोला नहीं है लेकिन हमें पता है ना एक दर्जन में कितना आइटम होते हैं, बारह, और बारह रुपए में पांच पेंसिल क्या कर देता है, बेच देता है। तो फिर से वही चीजें अप्लाई करेंगे, सीपी और एसपी। सबसे पहला हमारा क्या होगा, प्राइस, और उसके बाद क्या होगा, आइटम होगा। पच्चीस रुपए में कितनी वस्तुएं, एक दर्जन, एक मत लिख देना उसको, ठीक है। एसपी बारह रुपए में कितनी पेंसिल, पांच। करो कैलकुलेट, क्योंकि कॉमन तो आपको कुछ भी दिख नहीं रहा है, तो यहां पर तो भाई आपको कैलकुलेशन करनी ही पड़ेगी। पच्चीस गुणा पांच करेंगे तो भाई एक सौ पच्चीस रुपए में मैंने खरीदा। एसपी की बात करते हैं तो भाई बारह गुणा बारह एक सौ चवालीस में क्या कर दिया गया, उसको बेच दिया गया। अब आप अगर एक सौ पच्चीस का सामान एक सौ चवालीस में क्या करते हो, बेचते हो, तो आपको जो प्रॉफिट होता है वो कितने का होता है, उन्नीस का होता है। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। उन्नीस का प्रॉफिट किस पर होगा, हमेशा सीपी पर, एक सौ पच्चीस पर गुणा सौ, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौक कितना हो जाएगा आपके पास सौ, तो उन्नीस चौक होता है छिहत्तर बटे पाँच। करो कैलकुलेट, पाँच एकम पाँच, बचा आपके पास दो छब्बीस, पाँच पंजे पच्चीस, बचा एक, पाँच दूनी दस, तो हमारा जो प्रॉफिट होगा वो कितना हो जाएगा, फिफ्टीन पॉइंट टू परसेंट। तो बस है ना सिंपल सा, इतने रुपए में इतने खरीदेगा, इतने रुपए में इतने बेच देगा, तो प्रॉफिट लॉस कभी भी बताना होगा तो बिल्कुल बेसिक से तरीका अपनाएंगे और फटाफट से आंसर अपना हम हासिल कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला। अब देखो अभी तक वो क्या कर रहा था, एक बार खरीद रहा था, एक बार बेच दे रहा था, लेकिन यहां पर जरा ध्यान दो, उसने ना दो बार खरीदा है और क्या करा है, एक बार उसको बेच दिया है। तो जब हमारे पास इस तरीके से कंडीशन आएगी, भाई दो ही टाइप होते हैं इसके, ठीक है, एक आपके पास क्या होता है, एक बार खरीदना एक बार बेचना, और एक होता है आपके पास दो बार खरीदना और एक बार बेच देना। लेकिन हमारा जो क्वेश्चन है वो तभी पॉसिबल है जब हमारे पास टोटल सीपी पता होगा और एसपी पता होगा। दो बार सीपी है तो दोनों को हमें क्या करना होगा, आपस में मिलाना होगा इस तरीके से, ताकि उनका एक रिजल्टेंट सीपी आ जाए और एक क्या आ जाए एसपी। एक एसपी तो है ही हमारे पास, कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन दो सीपी आ गए तो आप कैसे करेंगे, बेसिक सा तरीका फिर से अपनाएंगे। सीपी ध्यान रखो पचास रुपए में, अच्छा एक काम करते हैं, अब अगर हमें क्या करना होता है, सीपी कंबाइन करना होता है, तो पांच जो सेब हैं कितने रुपए में खरीदे, पचास रुपए में, अगला छह जो सेब हैं वो भी कितने में खरीदे आपके पास, पचास रुपए में। हम कोशिश करते हैं कि किसी तरीके से आइटम को क्या कर दें, सेम। जो आपके पास सीपी है ना, दोनों आइटम क्या कर दें हम, सेम कर दें, ताकि हमें पता चल जाए कि कुल मिलाकर उसने खरीदा कितने का। तो यहाँ पर क्या आइटम हमारा सेम है, ये रुपए लिख देते हैं। क्या आइटम हमारा सेम है, यहाँ पर आइटम सीपी के बेस पर कर रहे हैं तो यहाँ पर आइटम लिख लेते हैं, कौन सा वाला है, सीपी वाला। पांच रुपए, सॉरी पांच आइटम पचास रुपए के, छह आइटम कितने के, पचास रुपए के। तो हम क्या करते हैं, आइटम को कॉमन करने के लिए क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो भाई यहाँ पर छह की मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ पर कितने की मल्टीप्लाई करेंगे, पांच की मल्टीप्लाई करेंगे, तो कितना मिलेगा हमें, छह पंजे तीस और छह पंजे कितना हो जाएगा आपके पास, तीन सौ। पांच छह कितना हो जाएगा, तीस, और पांच पंजे कितना हो जाएगा आपके पास, दो सौ पचास। अब आपने क्या करना है कि ये टोटल मिला देना है, तीस और तीस कुल मिलाकर कितने आइटम खरीदे उसने, साठ आइटम खरीदे। तीन सौ और दो सौ पचास यानी कुल मिलाकर कितने रुपए में खरीदे उसने, पांच सौ पचास। अब इसको जीरो से जीरो भी काट दो तो छह और क्या आपके पास पचपन, क्योंकि चीजें आपके पास रेशो में ही चल रही है। क्या करेंगे, जब आपके पास दो सीपी दे के रखेगा उनके आइटम सेम करने की कोशिश करेंगे। आइटम सेम करने के लिए क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, आइटम क्या हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे। फिर दोनों आइटम को जोड़ दो, तीस और तीस टोटल मिलाकर उसने साठ आइटम खरीदे, कितने रुपए में, पांच सौ पचास रुपए में। साठ और पांच सौ पचास से सॉल्व करना है तभी भी आंसर आएगा, लेकिन जब हम उसको छोटा कर सकते हैं, जब आपका फर्क नहीं पड़ेगा तो क्यों ना उसको छोटा किया जाए। हमने इसको छोटा कर दिया, छह और क्या आपके पास पचपन। तो अब मेरे पास सीपी और क्या है, एसपी। सीपी के लिए सबसे पहले अगर मैं प्राइस लिखूं और फिर यहां पे क्या लिखूं, आइटम, तो कितने आइटम खरीदे उसने, छह, कितने रुपए में, पचपन रुपए में। तो पचपन रुपए में छह खरीदे और सौ रुपए में, सौ रुपए में कितने बेच दिए, ग्यारह बेच दिए। बन गया सेम टू सेम वैसी। जब हमारे पास कंबाइंड सीपी आ जाएगा तो क्वेश्चन सेम टू सेम वैसे ही बन जाएगा जैसे इससे पहले तक हम करते हुए आ रहे थे। अब सीपी कैसे निकालते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करके। कैसे, पचपन गुणा कितना आपके पास, पांच। पचपन गुणा पांच करेंगे तो कितना मिलेगा, छह सौ पांच। छह सौ पांच रुपए में हमने खरीदा। एसपी की बात करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करो, कितने रुपए में बेच दिया, छह सौ रुपए में बेच दिया। अब भाई अगर आप छह सौ पांच रुपए का सामान खरीद रहे हो, छह सौ रुपए में बेच रहे हो तो लॉस होगा ना। कितने का लॉस होगा, पांच का लॉस होगा। हमेशा किस पर होता है, सीपी पर होता है, इंटू हंड्रेड, ताकि हमें लॉस परसेंटेज पता चल सके। काटेंगे इसको, बारह पंजे साठ, पांच कम पांच, सौ बटे कितना हो जाएगा एक सौ इक्कीस।
आ, ये है हमारा आंसर, क्या हो जाएगा इसका, ए आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो भाई जब हमें सिंगल सीपी सिंगल एसपी देगा तभी भी क्वेश्चन वैसा ही है, जब हमें दो सीपी और एक एसपी देगा तभी भी क्वेश्चन वैसा ही है, लेकिन हमें क्या करना पड़ेगा, कंबाइंड सीपी उनका निकालना पड़ेगा। क्लियर है? चलो अब चीजें आप लोग समझ गए हो, तो ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए होमवर्क है, आराम से इसको सॉल्व करना। तीन रुपए में दस खरीदता है, तीन रुपए में आठ बेच देता है, पांच और क्या हो जाएगा आपके पास, सॉरी दस और आठ का क्या हो जाएगा, रेशो हो जाएगा, क्योंकि रेट उनके क्या है, सेम है, आपस में वो कट जाएंगे। चीजें मैंने बता दी आपको, अब इसका कॉन्सेप्ट समझ के जो आप अच्छे से समझ चुके हो, एडवांस लेवल पे आप खुद ब खुद इसको ले जा सकते हो, है ना। और एक अगला क्वेश्चन ये वाला है, चार रुपए में पांच खरीदे, पांच रुपए में चार क्या कर दिया उसने, बेच दिया, पता करना है प्रॉफिट या फिर लॉस क्या होगा। क्लियर है? तो चलिए बच्चों फिलहाल आज के सेशन को यहीं पे रखते हैं, जो आपका दस मिनट का कॉन्सेप्ट था। ऐसे ही बहुत सारे सेशन आप लोगों के लिए अब कंटिन्यू लाए जाएंगे। Okay, thank you.